सभी को नमस्कार।
नमस्कार।
आज हम आदरणीय डॉक्टर सुरेश जी परिहार के यहाँ हैं। तो एक प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में समस्याएँ आती हैं और समस्या कुछ भी नहीं होती, पर सोचने वाला उसको एक अलग ढंग से सोच करके बात का बर्तन रखता है और दिमाग में बहुत सारी विचार बना लेता है। अब ये जीवन है तो समस्या आनी स्वाभाविक है, फिर उन समस्याओं का समाधान क्या हो? तो समस्या है तो समाधान भी है, पर उस समाधान का ढंग क्या हो? व्यक्ति व्यक्ति समस्याओं को अपने ही ढंग से सोचता है और उसका समाधान भी अपने ही ढंग से निकालता है, परंतु अपने ढंग से समस्याओं का समाधान नहीं निकलते। समस्याओं के समाधान तो जो उनका प्रॉपर वे है, जो साइंटिफिक जो जो चीज़ है, उसी से ही उसका समाधान निकलता है। तो हम इसी पर आज डिस्कशन आदरणीय डॉक्टर साहब से करेंगे कि एक तो व्यक्ति का मन उलझ जाता है, वह समस्याओं का निर्माण करता है, पर उलझे हुआ जो मन है वह उन समस्याओं को सुलझाए कैसे और उसका वैज्ञानिक ढंग क्या हो, उस पर हम आदरणीय डॉक्टर परिहार साहब से मार्गदर्शन लेंगे। आदरणीय डॉक्टर साहब प्लीज़।
बहुत ही बहुत बहुत साधुवाद आपका। और ये एक बहुत ही कॉमन समस्या है सभी के साथ में कि जैसे ही समस्या आती है तो हम एकदम से हड़बड़ा जाते हैं और हड़बड़ाने के बाद में हमें यूँ लगता है कि इसका जो समाधान है वो उसी प्रकार से होगा जैसा हम सोच रहे हैं।
ठीक बात है,
लेकिन हमारे सोचने में और एग्जैक्ट समाधान में थोड़ा सा अंतर है। कैसे अंतर है, आइए पहले एक, एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। जैसे मान लो आपको कहीं पर ही किसी जगह पे जाना हो तो आप फोर व्हीलर उठाते हैं, तो आप जब रिलैक्स होते हैं, कोई टेंशन नहीं, तब तो आप क्या फोर व्हीलर उठाएँगे, वहाँ पर जाएँगे, चाबी घुमाएँगे, क्लच दबाएँगे, गियर लगाएँगे और फिर आप एक्सेलरेटर दबाएँगे।
बिल्कुल।
लेकिन आपको कहीं जाना हो और आपके टेंशन हो जाए, एक बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाए और आप उससे हड़बड़ाहट आ जाए और घबरा जाओ, तो उसके बाद में क्या है कि आप एकदम से भाग जाओ और वहाँ पर जाते ही चाबी घुमाते ही आप एक्सेलरेटर पर पैर रखना स्टार्ट कर दो। आपको लगे भाई टाइम कम है और ये तो बहुत बड़ी चीज़ हो गई, मुझे जल्दी जल्दी कुछ करना है, तो आपने एक्सेलरेटर वहाँ पर जैसे ही दबाया, इंजन तो बहुत तेज़ चलेगा, उसका जो फ्यूल है, डीजल या पेट्रोल, वो भी बहुत ज़्यादा गति से जलने लगेगा, ठीक है। गाड़ी भी बहुत तेज़ लगेगा कि बहुत तेज़ गाड़ी चलने लगी है, लेकिन उसके जो पहिए हैं वो नहीं घूमेंगे।
हम्म हम्म। नहीं
यही चीज़ें जो है वो हमारे एक साथी के साथ हुई कि वो आराम से बैठे थे और उन्होंने एकदम से पाया कि आँखों के अंदर थोड़ी समस्या होने लगी एक साइड में, और वो ये देखते ही वो हड़बड़ा गए, वो घबरा गए। उन्होंने कहा ये तो मेरे जीवन में बहुत बड़ी समस्या आ गई, इसका समाधान कैसे होगा, मेरा तो पूरा जो काम धंधा है वो ख़राब हो जाएगा, मेरे बच्चे जो हैं वो भूखे रह जाएंगे, मेरी जो पत्नी है उनके लिए जो है व्यवस्थाएं कैसी होगी, घर परिवार कैसे चलेगा।
हम्म।
और वो हड़बड़ाहट में कभी कुछ करे, कभी कुछ करे, कभी कुछ करे, और ऐसे करके एक डेढ़ महीना वो उन्होंने नुकसान कर लिया। फिर उसके बाद में वो जब मेरे से मिले, मैंने उनसे पूरा चीज़ कहा तो मुझे ऐसे लगा कि वो बात आप सभी को भी शेयर करनी चाहिए कि समस्याओं का समाधान पांच स्टेप से होता है।
जी जी जी, बताएं।
सबसे पहला जो स्टेप है वो है कि उस समस्या के बारे में अच्छे से सोचना, विचारना, पूरी जानकारी करना।
हम्म।
और ये जानकारी आप दिमाग के लेवल पर तो शुरुआत से करने जुट जाते हो, लेकिन बेहतर ये होगा कि आपको इसको कॉपी के लेवल पर उसको दिमाग से बाहर निकाल कर लिखें कि ये समस्या नोट डाउन करें, नोट डाउन करें।
नोट डाउन करें, नोट डाउन करें। Okay okay okay.
दूसरा स्टेप उसके अंदर ये है कि आप उस पूरी समस्या को डिवाइड करने की कोशिश करें।
हम्म।
उसको आप लगभग पांच हिस्सों के अंदर उसको तोड़ें, उसको आप डिवाइड करें, जिसमें से पहला हिस्सा इस प्रकार से जैसे उसके साथ में हुआ कि भाई आंखों की समस्या थी, तो पहला हिस्सा ये हो कि भाई मैं इस आंखों की समस्या के जो स्पेशलिस्ट हैं, स्पेशलिस्ट चिकित्सालय या स्पेशलिस्ट डॉक्टर, उनसे कैसे संपर्क करूं, वो कौन से चिकित्सक है, कौन से डॉक्टर हैं, उनसे संपर्क कैसे करूं, ये पहला स्टेप होना चाहिए था।
जी जी। हाँ हाँ हाँ। डॉक्टर, ठीक बात है। कौन से डॉक्टर? हम्म
दूसरा स्टेप ये कि उसके बाद में वो उन डॉक्टर से मेरी जो जांचें हो, इसके बारे में जो पता करना है वो अच्छे से हो, क्या क्या जांचें हो सकती है, कोई गूगल करना है, कोई फेसबुक पे देखना है, कोई यूट्यूब पे करना है, कोई सर्च करना है, तो पूरी अच्छे से आप जांचें करवाओ।
जी। सर्च करना है। यस। जी बिल्कुल।
तीसरा स्टेप ये है कि बहुत अच्छे से आप फिर उसका जैसे वो इलाज बताए वैसे इलाज लीजिए।
हम्म।
चौथा स्टेप ये है कि आप उसका अच्छे से परहेज कीजिए।
परहेज कीजिए।
और पांचवा स्टेप ये है कि ये समस्या दोबारा ना हो इसका भी ध्यान रखिए। हो सकता है तीन महीने बाद जो कोई जांच करवानी है तो वो भी ध्यान कीजिए।
ठीक बात।
तो अब देखिए कि इस दोनों तरीके से क्या अंतर हो गया। एक तो हड़बड़ाहट में उससे कोई भी काम नहीं हुआ, होच-पोच हुआ वो, तो होच-पोच एक प्रकार से ऐसे था जैसे अपने सीधे जाके गाड़ी में बैठ के चाबी घुमाई और एक्सेलेरेटर दबाया।
हम्म हम्म।
सिर्फ़ एक्सेलरेटर दबाने से गाड़ी कहीं नहीं जाएगी, उसका डीजल और पेट्रोल जो है वो ज़रूर खर्च हो जाएगा।
नहीं जाएगी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। उसका एक प्रॉपर वे है।
लेकिन हमने प्रॉपर वे में किया कि भाई एक तो इसमें घबराए नहीं, इसका तरीका इस प्रकार से।
यस, यस। हम्म।
तो इसमें हमारा दिमाग अलग अलग बहुत सारी चीज़ों पे नहीं चला, दिमाग भी शांत रहा, हमारी जो शक्तियाँ थी उसका पूरा उपयोग किया, जो हमारे संसाधन थे उसका भी हमने पूरा उपयोग किया और उस पूरे उपयोग की वजह से हमने एक प्रॉपर ढंग पे काम किया।
अलग-अलग। पूरा उपयोग। बहुत सुंदर ढंग से समझाया।
तो अगर हम इस प्रकार से, ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाया है कि किस प्रकार से अपने को चलना है, क्योंकि देखो कि जीवन के अंदर जो परेशानियाँ हैं, मुश्किलें, वो तो आएगी आएगी,
हाँ, से निश्चित बात है, निश्चित बात
वो निश्चित बात है। और उन लोगों के साथ ज़्यादा आती है जो लोग थोड़े पिछड़े हैं, जो लोग थोड़े गरीब हैं, जो लोग थोड़े दबे हुए हैं।
द, हाँ, दबे दबे हुए लोग जो हैं। हाँ, ठीक है।
यद्यपि ये जो तीनों शब्द हैं, ये शब्द भी क्या है कि स्थायी शब्द नहीं है।
हम्म।
कोई अगर अपने आप को इन तीनों शब्दों के अंदर मान भी रहा है तो उसको भी कहें कि वक्त कभी भी रुकता नहीं है, वक्त बदलता है और वक्त के साथ में आपका समय भी बदलेगा, उसको बदलना है और बदलने का तरीके जो हैं वो हम डिस्कस करते रहेंगे आप सभी के साथ।
हाँ, बदलता है, बदलता है। यस। बदलेगा। बहुत सुंदर बात की डॉक्टर साहब, बहुत thank you. बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। Thank you.
तो अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, आपको क्या इसमें से कौन सी बात अच्छी लगी उसको आप कमेंट करें, सभी के साथ में ये वीडियो शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज को आप लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें।
Thank you. Like करें। Thank you.
अब मैं चाहता हूं कि आचार्य निबान जी जो हैं वो इस पर अपनी जो एक प्रतिक्रिया है वो दें।
थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने बड़े सुंदर ढंग से उन बातों को रखा। जीवन है तो समस्याएं आएंगी, तो समस्या आएंगी जब ये भाव हमारे मस्तिष्क में स्थायी हो जाता है तो फिर उससे होच-पोच नहीं होना, उससे घबराना नहीं। समस्या आई तो उसका समाधान भी है। बुद्ध बड़ी सुंदर बात कहते हैं, दुख है कारण है निवारण और मार्ग है। तो फिर मार्ग आपको वैज्ञानिक ढंग से ही सोचना पड़ेगा, उसी से ही आपका जीवन सुखमय हो सकता है। आपने समय दिया, आभार, प्रणाम।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।